Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pvr के बारे में और INOX leisure के बारे में। इन दोनों कंपनियों के रिलेटेड दो बड़ी खबरें देखने को मिल रही है और खबरों के चलते हमें आगे किस तरह के लेवल और target इन दोनों कंपनियों के share price के ऊपर देखने को मिल सकता है, कौन से लेवल पर रजिस्टेंस एंड सपोर्ट आ सकता है, उसके ऊपर भी हम पूरा एनालिसिस करेंगे चार्ट के ऊपर। और देखा जाए तो आज हमें pvr में अच्छी खासी तेजी के साथ ही क्लोजिंग देखने को मिली, तकरीबन छत्तीस रुपये से भी ज़्यादा की बढ़ोतरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली थी। और अगर हम INOX leisure की बात करें तो INOX leisure में भी तकरीबन हमें दो रुपये चालीस पैसे के आसपास की बढ़ोतरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रही है। और देखा जाए तो फाइनली गवर्नमेंट्स की ओर से भी दोस्तों अनाउंसमेंट आ चुका था, हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी के साथ सिनेमा घर्स को अलाउ भी कर दिया है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ने हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी के साथ सिनेमा घर को ऑपरेट करने का अलाउ कर दिया है, जो कि आपको पता होगा कि कोविड नाइन्टीन के चलते काफ़ी टाइम तक ये दोनों कंपनियों ने काफ़ी बड़ा लॉस भी किया हुआ है।
फर्स्ट फरवरी से।
और उसके बाद देखा जाए तो लॉकडाउन के बाद सिनेमा घर भी स्टार्ट हुए, तब भी थर्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट के कैपेसिटी के साथ रन कर रहे थे, तो उस टाइम पे भी कहीं ना कहीं लॉस में ही सिनेमा घर ऑपरेट हो रहे थे। तो अब देखा जाए तो हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी का अप्रूव आ चुका है गवर्नमेंट्स की ओर से, तो ये दोनों कंपनियों के लिए बहुत ही बड़ी खबर यहाँ पे दोस्तों कह सकते हैं और एक बहुत ही अच्छी खबर है इन दोनों कंपनियों के लिए। और साथ में दोस्तों बताना चाहूँगा कि pvr ने फाइनली क्यूआईपी के जरिए आठ सौ करोड़ का फंड भी रेज कर लिया है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और pvr अपना जो खर्चा है, जो एक्सपेंस है, उसको कहीं ना कहीं निकालने के लिए इस फंड का यूज़ कर सकता है। और फाइनली दोस्तों आठ सौ करोड़ का फंड रेज कर लिया है क्यूआईपी के जरिए, तो एक अच्छी खबर है pvr के लिए, जिसके चलते आज हमें अच्छी खासी तेज़ी भी देखने को मिल रही थी। और देखा जाए तो तकरीबन पचपन पॉइंट पचपन लाख इक्विटी शेयर्स यहाँ पे सोल्ड किए हैं क्यूआईपी के जरिए। और share price यहाँ पे जो निकल के आ रहा है वो तकरीबन चौदह सौ चालीस रुपये की share price पे दोस्तों ये इक्विटी शेयर सोल्ड किए हैं क्यूआईपी को, यानी जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशंस बायर है उसके जरिए ये फंड रेज किया है। तो ये भी एक अच्छी और बड़ी खबर यहाँ पे दोस्तों कह सकते हैं। तो ये दो बड़ी खबरें यहाँ पे हमें देखने को मिल रही थी। और अब दोस्तों चार्ट के ऊपर भी बढ़िया लेवल आते हुए देखने को मिल रहा है। आगे क्या लेवल और target आ सकते हैं उसके ऊपर हम पूरा एनालिसिस करते हैं चार्ट के ऊपर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम ZERODHA के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने pvr का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट ओपन किया हुआ है, बड़ी टाइम फ्रेम पे दोस्तों चार्ट ओपन किया हुआ है। और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और कुछ लेवल आइडेंटिफाई करके रखे हुए हैं बड़ी टाइम फ्रेम पे। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ZERODHA में या तो फिर UPSTOX में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो तकरीबन पंद्रह सौ रुपये के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो मैंने एक ट्रेड लाइन ड्रॉ की है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली pvr इसी ट्रेड लाइन को फॉलो कर रहा है, इसी ट्रेड लाइन को सपोर्ट ले रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं बार बार इसी ट्रेड लाइन को फॉलो करता हुआ मैं pvr एक अपसाइड मोमेंटम दिखा रहा है। और यहाँ पे सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो तकरीबन चौदह सौ दस रुपये का यहाँ पे बड़ा सपोर्ट लेवल है वीकली टाइम फ्रेम पे, और उसके नीचे बारह सौ चौदह रुपये का, जो कि मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक तो हमें कोई बड़ी गिरावट देखने को मिले। हो सकता है यहाँ पे हमें इसी सपोर्ट के आसपास सस्टेन होता हुआ pvr नज़र आ सकता है। और ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो तकरीबन सोलह सौ रुपये के आसपास का रेजिस्टेंस लेवल है, पंद्रह सौ नब्बे से सोलह सौ रुपये के आसपास का अच्छा खासा यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि पिछली बार भी देख सकते हैं आप, इससे पहले भी एक बार यहाँ पे ट्राई किया हुआ था, इसी लेवल के आसपास से हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला था और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस की तरह हमें फिर से रिएक्ट करता हुआ pvr नज़र आ सकता है। तो दोबारा इसी रेजिस्टेंस लेवल के आसपास कहीं ना कहीं हमें संभलता हुआ pvr नज़र आएगा। अगर इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करेगा सोलह सौ रुपये के आसपास का, तो उसके ऊपर तो हमें बढ़िया सा तेज़ी का माहौल देखने को मिल सकता है और उसके बाद दो हज़ार तक का भी हमें यहाँ पे target देखने को मिल सकता है pvr में। अगर दोस्तों आपने पोजीशन बना के रखी है pvr में, तो मेरी राय रहेगी कि अगर इस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर निकलता है, सोलह सौ के ऊपर निकलता है, तो फिर आप चौदह सौ दस के एसएल के साथ अपनी पोजीशन को लॉन्ग टर्म फ्रेम पे होल्ड कर सकते हैं और दो हज़ार इक्कीस सौ तक के भी target ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो हमें चार्ट के ऊपर भी अब कह सकते हैं कि अप ट्रेंड यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है, अप ट्रेंड में मूवमेंट करता हुआ pvr देखने को मिल रहा है। अगर दोस्तों pvr इस ट्रेड लाइन के नीचे ब्रेकआउट देता है वीकली टाइम फ्रेम पे, तभी यहाँ पे हमें गिरावट के चांसेस देखने को मिल सकते हैं। तो हो सकता है हमें एक तेज़ी के बाद थोड़ी बहुत करेक्शन, फिर तेज़ी, फिर करेक्शन, फिर तेज़ी, तो इसी तरह से इसी ट्रेड लाइन को फॉलो करता है एक अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। तो इन लेवल को दोस्तों आप वॉच आउट कीजिए और आप अपना भी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों किसी भी तरह का कोई डिसीजन लीजिए। और अगर हम INOX leisure की बात करें तो उसके ऊपर भी एक नज़र कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं INOX leisure का भी चार्ट यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे भी मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हुए हैं। और देखा जाए तो आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो तीन सौ बत्तीस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। और यहाँ पे मैंने दो ट्रेड लाइन ड्रॉ की है, जैसा कि आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली INOX leisure इसी ट्रेड लाइन को यहाँ पे देखा जाए तो सपोर्ट ले रहा है और ऊपर की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह यही ट्रेड लाइन रिएक्ट होती हुई हमें नजर आ रही है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बार बार ऊपर के लेवल पे इसी लेवल के आसपास हमें रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट होता हुआ INOX leisure नजर आ रहा है। और सपोर्ट लेवल की बात करें तो इसी लेवल के आसपास हमें सपोर्ट लेता हुआ INOX leisure नजर आ रहा है। तो मुझे लगता है कि इसी चैनल के अंदर मूवमेंट करता हुआ आपको INOX leisure ट्रेड करता हुआ एक अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। और नीचे के लेवल पर सपोर्ट लेवल की बात करें तो यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो तकरीबन तीन सौ सोलह रुपये अस्सी पैसे के आसपास का सपोर्ट लेवल है, जो कि यही सपोर्ट लेवल पहले हमें जो रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिला था। जैसा कि आप देख सकते हो तीन बार इसी रेजिस्टेंस लेवल के आसपास हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला था, रिजेक्शन देखने को मिला था और फिर चौथी बार इसी रजिस्टेंस लेवल को बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम के साथ हमें ब्रेक होता हुआ देखने को मिला था। अब देखा जाए तो वही रेजिस्टेंस लेवल के आसपास हमें कहीं ना कहीं सस्टेन होता हुआ INOX leisure नज़र आ रहा है एज अ सपोर्ट की तरह। और ऊपर के लेवल पे जो रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है वो तीन सौ साठ रुपये सत्तर पैसे के आसपास का रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि पिछली बार यहाँ पे देखा जाए तो हाई बनाया था, वही रेजिस्टेंस लेवल आप दूसरी बार भी एज ए रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिलेगा। और अगर इस रेजिस्टेंस लेवल को भी ब्रेक करता है तो उसके ऊपर भी हमें अच्छा खासा कंटिन्यूसली तेज़ी का माहौल देखने को मिल सकता है, जो कि उस, और उसके बाद हमें यहाँ पे कोई बड़ा रेजिस्टेंस लेवल देखने को नहीं मिल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं तकरीबन पाँच सौ सोलह रुपये के आसपास का ऑल टाइम हाई है INOX leisure का, तो वही लेवल हमें फिर एज ए रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि कंटिन्यूसली अब INOX leisure आपको इसी चैनल के अंदर मूवमेंट करता हुआ एक अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। तो इन लेवल को दोस्तों आप वॉच आउट कीजिए। और सपोर्ट लेवल की बात करें तो नीचे के लेवल पे जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो जैसा मैंने आपको बताया तीन सौ सोलह का, और उसके नीचे दो सौ नब्बे का यहाँ पे दो सपोर्ट लेवल हमें देखने को मिल रहा है। अगर दोस्तों इस रजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करता है तीन सौ साठ के ऊपर निकलता है INOX leisure, तो मेरी राय रहेगी कि आप तीन सौ सोलह के एस एल के साथ अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। तो इन लेवल को भी आप वॉच आउट कीजिए, अपना स्टडी कंडक्ट कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों किसी भी तरह का कोई डिसीजन लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले, और चैनल पर नए हैं तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.